नमस्कार दोस्तों तो इसी केसाद Seetat ने अपनी नए फ्रेश नोटिफिकेशन जारी कर दी है और यह जो नोटिफिकेशन है आप Seetat की बातें confirm करना चाहूंगा पहली बात ये कि ये seated का नया notification है दूसरा इसके अंदर क्यों सी new dates है उसके बारे में बात करने वाला हूँ पहली बात ये कि new notification आ चुकी है और कल यानि कि कुछ दिन पहले जो एक notice मार्केट में आया था वो fake नहीं था वो genuine था तो देखिए यहाँ पर जो खास चीजे हैं जिसको ध्यान में रखना है वो ये है कि आपके form भरने की जो date है वो शुरू हो चुकी यानि कि अब आप seated की website से form जमा कर सकते हैं और form भरने की जो date है वो एक अगस्त से 27 अगस्त दी गई है और आखरी जो दिन है यानि कि last date for submitting online application 27 अगस्त है और fees submission की last date 30 तारिक है यानि कि अगर आपने 27 तारिक तक form भर दिया है तो 30 तारिक तक आप 3.5 बज़े तक fees भर सकते हैं तो यह थी दूसरी update बाकी जो update है वो सब कुछ same है यानि कि जो तो चीज़े आपको पहले मैंने बताई थी वही सारी चीज़े है syllabus और सब कुछ same है और साथ में एक और यह देख लेते हैं इसके अंदर eligibility के अंदर कहीं name it is known, graduation whatever name it is known, so simple सी बात है यहाँ पर फिर से किसी भी तरह के B.A.D. वाले को यहाँ पर paper 1 देने की कोई इजाजत नहीं दी गई है तो यह सवाल भी यहाँ पर clear हो जाता है कि B.A.D. वाले अभी seat at 1 के लिए eligible नहीं है अब यह सारी चीज़ सेम है अब जो सबसे important चीज़ है वो है exam की date तो इसके लिए मैं आ जाता हूँ सबसे आखरी page पे देखिए सबसे आखरी page पे यहाँ पर time schedule दिया हुआ है तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर हम देखते हैं देखिए यहीं पर है यहाँ information about seat at 2018 के बारे में glance में सारी चीज़े दी हुई है देखिए एक से 27 तारीक तक form बरने की date है यहाँ पर जो download admit card जो है board की वसेट से आप download करेंगे और यह देखिए है exam की date जो है वो केवल 2018 यानि की date अभी fix नहीं करी गई है की exam की date क्या होगी ठीक है तो फिलाल अभी हमारा first stage में काम क्या है first stage में हमारा काम यह है कि हम फटाफट form को भरेंगे और form बरने को उसको submit कर देंगे और दूसरा काम यह है कि इस channel को subscribe करेंगे जिससे आपको सारी की सारी detail मिलती रहे study material मिलता रहे पढ़ने के यहां पर आपको regular guidance मिलते रहे जिससे आप seated बहुत ही ज़्यादा चुटकियों में crack कर पाएंगे अगली जो वीडियो हमारी होगी उसके अंदर मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से आपको form बरना है एक sample form बरके मैं आपको दिखाने वाला हूँ तो कुछ भी गलती ना करें अभी आप वेट करें उसके बाद आप form बरें अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और देखें कि वो भी किस तरह की गलती ना करें पहले आगे नवाली वीडियो देखें कुछ दिन रुकें और उसके बाद ही form बरें अभी के लिए तना ही मिलते के लिए वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद